हाई दोस्ता मैं आरकेसानी आज हम चलते हैं एक नई जानकारी की तरफ यह चैबरान ग्रुप है कटा हुआ मेरे साथ आप्रेंटिस के बच्चे काम कर रहा थे इसको देखे तो उन लोगों ने यह कहा साथ जी यह क्या है मैंने बताया चैबरान ग्रुप उन लोगों ने कहा कैसे कटता है आए देखते हैं यह देखे टाप रोलर है बैलिस चोरासी का साथ हम पिछ का इसकी योडी जो है फिजारा सब पच्चीस हम है आए हम निकाल लेते हैं सुत्र के द्वारा मार्किंग कैसे करेंगे देखे ग्यारा सब पच्चीस को हम करेंगे क्या इस ओडी का सरकंफ्रेस निकालेंगे मैंने आपको पहले बताया कि 3.14 से सरकंफ्रेस हम मल्टिप्लाइग करेंगे तो निकलेंगे 35 32 पॉइंट आ गया 3.532 एमम इसका सरकंफ्रेस अब इस सरकंफ्रेस को हम क्या करेंगे देखे 12 रो मुझे कटना है 12 लाइन कटना है तो 32 3.532 एमम को हम 12 से डिवाइट करेंगे तो आज आएगा 294.375 एमम के असपस देखे 294 एमम हम याद रखेंगे यह ओडी है इस ओडी से ही नाप लेगा आदमी यह देखते हैं यह पीनियन की जगे है जाप्ट में यह पीनियन की ओडी जो है 430 एमम है लंबाई इसका साड़े 400 एमम है हम इदर से खड़े होके यह देख लेंगे यह मेरा क्राउन पीनियन है मेरा डारेक्शन चेक कर लेंगे यह बैरिंग की साइज है यह देखिए यह पिंटल साइड है वह क्राउन साइड हो गया यह पिंटल साइड है कि कालर हो गया वह बैरिंग साइज है शाप्ट क्योडी 500 लेंथ जो है 660 एमम और रोलर की लंबा एक्की सो चौंतिस है में यह हो गया अब आगे देखते हैं हम आपको बताते हैं मार्किंग करने के लिए हम इसका सेंटर निकालें देखिए होल है लोटस लल होल है इसके सेंटर से हम एक धागा पकड़ेंगे और उस साइड में भी हम एक धागा यह हमारी सेंटर लाइन निकल चुकी देखिए सेंटर लाइन यह दिखाई दे रही है धागा उने पकड़ा यह आप्टेंटिस के बच्चे हैं मिल लोगों को बता रहे हैं यह देखें सेंटर लाइन हमारी निकल चुकी है अब हम इस सेंटर लाइन के उपर चाक लगा देंगे ताकि सेंटर लाइन हमें पता चले यह इस चाक लगा दिया सारे पर लगाने की जुरूत नहीं है वैसे तो एक ही दांते पर लगाना चाहिए मैं दो दांतों पर लगा कर दिखा दे रहा हूं समझ में आई लोगों को अब हम आगे देखेंगे यह सेंटर लाइन तो निकाल दिया निशान तो लगा दिया अब क्या करेंगे गिनेंगे गिनेंगे इसको हम कितने दाते हो कहां पर करना एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 दाते हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा देखिए यह अठारा हमारा सेंटर हो गया यह हमने निशान लगा लिया अब इसके बाद हम उझे सत्रा धाते बचाएंगे इदे की सेंटर लाइन हो गई अब हम गिनते हैं एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा यानि हमारा 35 दातों का जो है सेंटर यह 18 हमां दाता है सत्रा दाते उधर और सत्रा दाते इधर यह कंफर्म हो गया हमने निशान लगा लिए अब हम चलते हैं आगे देखते हैं इसका टंप्लेट बनाएंगे उससे पहले हम चेक कर लेते हैं इसका डायरेक्शन रोलर चलेगा किस दिशा में यह जानना जरूरी है कि मेरा डायरेक्शन कैसे रहेगा यह देखिए मैं एरो गना रहा हूं ड्राइब सेट से आप अंदाजा लगा लिजे कि मेरा लेप्र चले गया राइट चलेगा ड्राइब लगने के उपर है मेरा क्राउन पिनियंज जिधर होगा ड्राइब जिधर रहेगी उधर से हम यह देख लेंगे रोलर मेरा कैसे चलेगा रोलर हम ऐसा फिर सेट चलता है हम यह डिरिक्शन बना ले रहे हैं, ताकि याद रहे कि हमार ऐसे चले गा वैसे देखिए हमनों को तो जनरली याद है लेकिन यह आप्टेंटिस्ट की बच्चों के लिए वह यह दिखा दे रहा है हम बेल्डिंग prett लिए, बेल्डिंग robot से हम इसका एक template बना रहा है हम इस जिसा में मोड लेंगे जैसे रोलर का डायमिटर है उस जिसा में हलका हलका मोड लेंगे मोड के परफेक्ट बैठा लेंगे तैकि उसे डिगरी में हमारे मोड ही रहे यह एक चीज हम आपको और बताते हैं कि देखिए यह हम सब को पता है कि एक सर्किल डाया जो है तेन सो साथ डिगरी का होता है और तेन सो साथ डिगरी का होने के बाद मेरा बारा रो है तो एक रो मेरा तीसे डिग्री पर बन रहा है इस तरह से डिग्री हम निकाल लेते हैं अगर दिखते हैं यह हमने बेल्डिंग राट को बना लिया अब हम जो नापे थे 294 mm उसको हम यहां पर काट लेंगे नापे के बेल्डिंग राट को हम 294 mm पर काट लेंगे तो यह हमारा टंपलेट बनके तयार हो गया देखते हैं काटते हैं नाप लिया हमने इसको छेनी की सहायता है से हमने बिल्कुल काट लिया यह हमारा टंपलेट हो गया यह कट गया दुबारा नाप लेते हैं 294 है या नहीं है यह पकड़ा हमने और यह हमने नाप लिया 294 mm है अब चलते हैं टंपलेट हमने बना लिया अब सबसे पहले देखिए क्या करेंगे हम 294 इसे एंटर लाइन पर जाएंगे इसेंटर वाले तीफ पर जाएंगे कि अग्यों युद्धर को कि मार्किंग करेंगे अब देखिए डायरेक्शन जो हमारा है अब भी हम आपको पूछ करिए कि हमारा वीडियो देख रहे हैं बाएं हाथ की तरफ मेरा जो क्राउन पिनियन है उधर से दाइन हाथ की तरफ चलेगा यह देखिए हमने 294 पे एक निशान लगा दिया अब हम दूरी कितनी दूर रहेगी उसे में एक टंप्लेट और काटेंगे यह तो एक बार सिफ लगाना पड़ता है हम टेप से भी नाप सकते हैं आप वैसे समझाने के लिए हम एक का कर फो तूकड़ा बेल्डिंग राट का कात रहा है जो आि दिखिए सो फिर कीतरफ हम अगर इदर खड़े हैं तो हमारे Theo सबसे पहले निशान लगाएंगे तभी हमारा टेपर की डिगरी बनेगी और डायरेक्शन सही रहेगा आगे आपको दिखाएंगे यह देखिए हम 80 mm का एक टुकड़ा काट लिए और इस से हम जो है चैबरान कर लंबाई कितनी रहेगी इसको हम एक कि दिखा रहे हैं अब हम मार्किंग यह जी देखिए यह कट गया अब हम आपको दिखा रहे हैं अब हम मार्किंग यह जो किये थे सेंटर लाइन उससे हम यह 80 mm हम थोड़ा सा पीछे गए एक ही में लगाना जरूरी है दो में जरूत नहीं है लेकिन अभी जाड़ू लेकर बच्चा आया नहीं है अब हम आपको दिखाते हैं साथ यह सेंटर लाइन में सेंटर लाइन में भी मैं ने वह 80 mm आपको नीचे लगा दिया और यह जो हम 294 mm नीचे आया थे उससे हम चले चले गए यह और यहां पर जो है पहले वाले दांते पर भी हम 80 mm पर एक मार्किंग कर लेंगे यह एक ही पर लगाना जरूरी है दो पर जुरुत नहीं समझाने के लिए लगा रहे हैं अब हम रसी को पकड़ेंगे डोरी पकड़ेंगे पहले दांते से जो हम किये थे इधर भी मार्किंग एक कर ले रहे हैं सेंटर लाइन से हम आगे को बढ़ रहे हैं जो हम मार्किंग से फिर हम इधर कर लेंगे हमारी यहां दो मार्किंग होगी जो हम असी इमम उस साइड में गय थे वही उससे मार्किंग यह किये फिर इधर वाली मार्किंग से इधर किया अब यहां पर देखिए यहां दो मार्किंग है सेंटर लाइन में और किनारे पर दो मार्किंग है तो सेंटर वाली लाइन तो हो गई अपसाइड में हम पहले उधर वाला जो असी एम डाउन हुए तो उससे मार्किंग कर रहा है इससे यहां पर यह मार्किंग हमने किया पहले जो हुए थे उससे मार्किंग कर रहे हैं यह मेरी दो मार्किंग यहां पर हो गई अब वो टुकड़े की जुरूत नहीं है अब इससे ही मार्किंग हमारी होती रहेगी प्रॉपर अब यह देखे हम धागा पकड़ेंगे यहां से सेंटर लाइन पर टेपर बन गया मेरी की डिगरी बन गई है कि जाड़ू ले क्या गया इसकी सफाई करा लेते हैं फिर हम आपको बताते हैं आगे यह देखिए सफाई हो गई अब की लिए चमक रहा है हमने लाइस्ट वाले तीथ से सेंटर वाले तीथ पर धागा पकड़ा यह देखिए मार्किंग कर रहे हैं कि अब हम इसके उपर वाले से जो असे मम बढ़ाया है इस पर और वह इसे भी सेंटर वाले पर पकड़ेंगे कि यह मार्किंग हो रही है कि इसमें डायरेक्शन का आप भी से ध्यान दीजेगा नहीं तो चैबरान ग्रूप उल्टा हो जाएगा यह हो गया और हम चलेंगे दूसरी सेड में दूसरी सेड में भी उसी तरह से ठागा पकड़ेंगे यह नीचे वाले से नीचे वाले को पकड़ेंगे और मार्किंग कर देंगे यह देखिए यह हमारी मार्किंग हो रही है यह अपरेंटिस के बच्चे थे सवाल किये कि सर यह कैसे होता है यह क्या है कर आओ इनलों को बताते बताते आप सब को भी एक जनकारी सेयर कर दिये जाए कि जिसको ना पता उसे पता हो जाए जबरान गुरूप कैसे कटता है देखिए यह मार्किंग हो जाएगी दिखाई देजाएगा देखिए यह फिर हम उससे जहम टंप्लेट बनाये थे 294 माम का यह मार्किंग किया हमने देखिए बच्चे कंफ्यूज होते रहते हैं अभी नय है यह यहां से हमने यह पहले मार्किंग किया था अभी यहां से लेके हम दूसरी मार्किंग करेंगे यह मार्किंग हो गए अब हम दूसरी सेड़ में यह हो गया मार्किंग अधिक कर लिया हमने जो दिखाई दे अब हम चलते हैं सेंटर में सेंटर में भी हम उसी तरह से करेंगे यहां से पकड़े और पहले से पहले पर हमने मार्किंग किया अब यह दूसरे से दूसरे पर कर लेंगे यह हो गया अब चलते हैं लाश्ट में वहां देखिए पहले से एक दो बड़े समझाना पड़ता है बच्चों को बाकी तो जो नय है फोड़ी दिक्कत तो आती रहती है लेकिन आदमी मेहनत करेगा तो सफल होगा जरूर यह देखिए मार्किंग हो गई अब हम इसको फिर से देखिए कि लिए दिखाए देरा अब धागा पकड़ेंगे और मार्किंग कर देंगे कि देखिए एक दो बर बताना पड़ा बच्चे जो है खुद सीखने लगए इन बच्चों में सीखने का जो है जजबा है जो सवाल जवाब करते रहते हैं सब सीखते हैं सब यह देखिए मार्किंग खुद कर रहे हैं सब बता दिया गया यह साफ दिखाय दे रहा होगा बगास अट गया तो यह मार्किंग हो गई अब दूसरे रोकों करेंगे नीचे बढ़ा दिये यह मार्किंग हो गई यह मार्किंग हो रही है अब हम चलेंगे उस सेड में उस साइड में देखे करते हैं यह हमने पकड़ा सेंटर से एक चीज़ ध्यान दीजेगा यह तो टाप का है तो सेंटर में तीत है अगर फीड होगा या डिस्चार्ज होगा तो हम क्या करेंगे उसमें भी डिरेक्शन देखके ही हम लगाएंगे मार्किंग मार्किंग होगे अब हम आपको बताते हैं कैसे कटे गई यह देखिए हैं इस से हम बारा से चौदा हम नीचे जाएंगे और यह लाइन मिला दिये यहां से फिर यह गए सीधा और यह लाइन मिला दिये पिर यह गया सीधा नीचे और यह लाइन मिला दिए इस तहीं हिसाब से देखें कटेगा तो आपको बता दे हैं कि इस तहीं कर्दे दिखाई देगा तो आपको सेंटर में तो तीथा आएगा नहीं सेंटर में आगया गुरूप कि अब हम उसमें क्या करेंगे जो उसमें 34 दाते हैं तो हम 17 दातों को पकड़ेंगे तो 17 को इधर से 17 को इधर से हम उस दो दातों पर मार्किंग करेंगे सेंटर में उस हिसाब से हमारा इसमें चैप्रान गुरूप की मार्किंग चलेगी यह हमेशा याद रखिए था मैं तो टाप रोलर में आपको करके दिखा दिया लेकिन फीड में जो आप करेंगे आपको यह वह सेंटर में जो तीथ होगा तो सेंटर में तीथिना आगा सेंटर में गृूप आएगा तो आपकोड़ रोलर में दो तीथ में करके चलना पड़ेगा दो रोलर यह तो बिपरीत और इसे होंगे दिश्चार्ज और कि प्रीड में इसका डायरेक्शन उल्टा हो जाएगा अभी यह चल लाहा है मंगे हम क्राउण साइड में खड़े हैं तो हमारे दाहिन जाइड में चलेगा आप उसके क्राउण साइड में खड़े होंगे तो बाएं साइड में चलना सुरू हो जाएगा इसके विपरीत में वो कटेगा फीड में डारेक्शन का भी से ध्यान दीजिएगा करते समय हम देखें यह मार्किंग तो हो गई है लेकिन यह डिसकस कर रहा है बच्चे है कि सर मुझे ओडी कैसे पता चली आपने जो है 1125 को कैसे किया है आए देखते हैं ओडी निकालके मैंने मंगवा लिया कमपास मंगवा लिया चेक करने के लिए इन लोगों से चेक कर आ रहा हूं चेक करके यह लोग नाप लेंगे ताकि इनको कंफर्म हो जाएगा कि हाँ ओडी यह है दोस्तों आप लोगों के प्यार मुहबबस से यह वीडियो बनायता जा रहा हूं मैं कुछ कमेंटमेंट आते जाते हैं मेरा होसला बढ़ता जाता है ताकि मैं अपनी जनकारी कुछ सेयर कर रहा हूं सबके साथ आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए कि ज़्यादा लोगों तक का जो है जानकारी पहुंच सके काम के बीशे में कोई अंजान ना रहे जानकारी रहती है तो काम करने में आसानी रहती है देखें किसी भी चीज़ की किसी को जानकरी जब जाज़ा रहेगी तो उसे जो है काम करने में दिक्कत नहीं आएगी यह ले लिया और इन लोगों से नपो आ रहा हूं इन आप लेंगे ताकि इन लोगों को कनफर्म हो जाए कि ओडी जो हमने किया है वो सही है यह देखिए हम लोगों को पता है लेकिन इन लोगों को प्रेटिकल जरूरी है यह देखिए 1125 एमर इसकी ओडी है